हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल STUDY GYAN पे। तो जैसा कि आप सबको पता है कि हम आपके लिए यहाँ पर लगातार जो आपकी यूनिवर्सिटी एग्जाम में कंपलसरी पेपर होता है आपके General Hindi का, तो उसमें व्याकरण पार्ट के जितने भी टॉपिक्स होते हैं उसके लगातार हम उसके टॉपिक्स पे वीडियो बनाते आ रहे हैं, जिसपे काफ़ी जो व्याकरण के टॉपिक्स वो हम कंप्लीट करा चुके हैं। अब कुछ ही यहाँ पर टॉपिक्स बाकी जो कि लगभग एक दो वीडियो में यहाँ पर आपके कंप्लीट हो जाएंगे। आज ये सिक्स वीडियो होने वाला है आपका General Hindi का। इससे पहले हमने फाइव आपके वीडियो बना चुके हैं। जिन भी स्टूडेंट्स ने इससे पहले वाले वीडियो नहीं दे रखे तो प्ले का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ पर आपको सभी वीडियो देखने को मिल जाएंगे। और लगभग एक दो और क्लासेस में आपके यहाँ पर जो व्याकरण के जितने भी टॉपिक्स है वो आपके कंप्लीट हो जाएंगे। और आज का यहाँ पर क्लास आपके लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की क्लास में से आपको काफ़ी क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। क्योंकि आज की क्लास किस टॉपिक पे आपके देशज, विदेशज, तत्सम और तद्भव शब्द के ऊपर, जिसमें से काफ़ी क्वेश्चन यूनिवर्सिटी एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ में इसी क्लास में हम शब्द युग्म के क्वेश्चन पे भी यहाँ पर बात करने वाले। तो आज लगभग आप मान लीजिए कि हम लगभग एक सौ बीस प्लस क्वेश्चन आपको कराने वाले, एक सौ बीस MCQ, जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले। तो आप पेशेंस बना के इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना है सभी स्टूडेंट्स को। और जिन भी स्टूडेंट्स ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी मेहनत के साथ आपके लिए यहाँ पर क्लासेस बनाई जा रही है। तो आप सब्सक्राइब तो यहाँ पर कम से कम कर ही सकते हैं, ठीक है। तो आइए आज यहाँ पर इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है कि काग शब्द है, तो बताइए काग शब्द यहाँ पर क्या होता है। तो काग शब्द आपका कैसा होता है, तत्सम होता है। एक बात का आप ध्यान रखिएगा, तत्सम शब्द किन्हें कहते हैं? तत्सम शब्द वो होते हैं जो संस्कृत भाषा से बने हुए हो, ओके। और अगर तद्भव शब्द की बात करें जो हिंदी भाषा से बने हुए हो, तो इसलिए यहाँ पर यहाँ पर आप देखेंगे काग, यानी काग हम किसे कहते हैं, कौवे को कहते हैं। और यहाँ पर काग क्या संस्कृत भाषा का शब्द है, तो ये तत्सम शब्द आपके हो जाता है। और अगर इसे इसकी जगह अगर कौवा आता है तो वो कैसा होता है, तद्भव शब्द होता है। इस बात का आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड है कि निम्नलिखित में से अंग्रेजी शब्द है, तो बताइए चारों में से अंग्रेजी शब्द कौन सा होगा। तो इनमें से आप देखेंगे कोट कैसा है आपका अंग्रेजी शब्द है। फिर क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि अग्रलिखित में से देशज शब्द बताइए, तो जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर हो जाता है यहाँ पर क वाला। फिर नेक्स्ट आता है कि फोर्थ वाला है कि निम्नलिखित में से देशज शब्द को आपको अलग करना है, तो बताइए इन चारों में से देशज शब्द कौन सा होगा। तो इनमें से आप देखेंगे सरसों कैसा है, देशज शब्द होता है। फिर क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिएगा जो कि क्या है कि माथा का तत्सम शब्द क्या होगा, तो ये जल्दी से बताइए। और ये आप में से ज़्यादातर स्टूडेंट्स को पता ही होगा। तो इसका करेक्ट आंसर आपके क्या हो जाता है, ग हो जाता है, मस्तक, ओके। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स वाला, किसी भाषा के मूल शब्द को क्या कह, कहते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर आपके क्या हो जाएगा, ग तत्सम कहते हैं, ठीक है। मूल शब्द या संस्कृत भाषा शब्द, तो यहाँ पर ये क्या हो जाता है, तत्सम हो जाता है। फिर नेक्स्ट है सेवन्थ वाला क्वेश्चन है कि गुंसाई का तत्सम शब्द क्या होगा, तो सेवन्थ का करेक्ट आंसर आपके क्या हो जाएगा, गोस्वामी। उसके बाद आप देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अक्षय तृतीया का तद्भव यहाँ पर क्या होगा, तो ये क्वेश्चन काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है ये। तो एट का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर ख हो जाएगा आपका आखातीज। फिर नेक्स्ट आता है नाइन्थ वाला कि तत्सम शब्द है, तो चारों में से बताइए कि तत्सम शब्द कौन सा होगा। तो नाइन्थ वाले का करेक्ट आंसर क्या हो जाता है, क हो जाता है, नींबू आपका कैसा है, तत्सम शब्द है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन देखिएगा कि श्वेत का तद्भव शब्द क्या होगा, तो ये तो आपको देखते ही पता लग रहा है और आप सभी स्टूडेंट्स को पता ही होता है कि श्वेत हम किसे कहते हैं, सफ़ेद को कहते हैं। ये किसका हो जाता है, हिंदी भाषा का शब्द है, तो ये यहाँ पर सफ़ेद हो जाता है। उसके बाद रोटी कौन सा शब्द है, तो बताइए। इलेवंथ वाला क्वेश्चन भी काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगा लीजिएगा, काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है ये। तो बताइए रोटी कौन सा शब्द होता है, तो इसका करेक्ट आंसर आपके हो जाएगा ख, देशज शब्द होता है आपके रोटी। उसके बाद नेक्स्ट आता है कि इनमें से कौन सा देशज शब्द है, तो चारों में से आपको बताना है कि देशज शब्द कौन सा होगा। तो इसका करेक्ट आंसर ग हो जाएगा आपके पगड़ी आपका कैसा है, देशज शब्द है। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टीन आता है कि कौन सा शब्द देशज नहीं है, तो बताइए आप इनमें से देशज शब्द कौन सा नहीं है। क्वेश्चन को आपको अच्छी तरह से पढ़ लेना है। तो इसका करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा, मुंह आपका देशज शब्द नहीं होता है। और बाकी चारों यहाँ पर आपके कैसे देशज शब्द होते हैं, तीनों आपके बाकी देशज शब्द है और मुंह आपके कैसे देशज शब्द नहीं होता है। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि बोली से बने शब्द क्या कहलाते हैं, तो फोर्टीन का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके हो जाएगा क, देशज शब्द कहलाते हैं। फिर फिफ्टीन आंसर है यहाँ पर, फिफ्टीन क्वेश्चन निम्नलिखित में से देशज शब्द आपको पहचानना है, तो फिफ्टीन का आंसर क्या होगा, तो इसका करेक्ट आंसर आपके घ हो जाएगा। ओके, उसके बाद नेक्स्ट देखिएगा सिक्सटीन वाला है कि आध्वनि कौन सी भाषा की है और अब हिंदी में शामिल हो चुकी है, तो सिक्सटीन का करेक्ट आंसर आपके ख हो जाएगा अंग्रेजी। फिर नेक्स्ट आता है सेवनटीन है कि इनमें से कौन सा विदेशी शब्द है, तो चारों में से देख के बताइए कि विदेशी शब्द कौन सा होगा, तो इसका करेक्ट आंसर आपके घ हो जाएगा पनीर। फिर नेक्स्ट आता है एटीन वाला है कि वे शब्द जो अन्य भाषाओं से आए हैं कहते हैं उन्हें क्या कहते हैं, तो एटीन का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके हो जाएगा ग विदेशी। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि चाय किस प्रकार का यहाँ पर भाषा का शब्द है, और ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा गया है। तो नाइनटीन का आंसर बताइए कि चाय किस भाषा का शब्द होता है, तो इसका करेक्ट आंसर आपके क हो जाएगा चीनी भाषा का चाय शब्द होता है। उसके बाद नेक्स्ट है कि इन निम्न में से तद्भव शब्द नहीं है, तो बताइए चारों में से तद्भव शब्द कौन सा नहीं है, तो ट्वेंटी का आंसर आपके हो जाएगा घ, मस्तक आपका तद्भव शब्द नहीं होता है। मस्तक ऐसा शब्द होता है आपका तत्सम शब्द होता है, अभी ऊपर आया भी था ये क्वेश्चन, ठीक है, तो मस्तक कैसा है, तत्सम शब्द आपके होता है। फिर नेक्स्ट है कि मातुल का तद्भव यहाँ पर तद्भव क्या होगा, तो ट्वेंटी वन का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके ख हो जाएगा। फिर नेक्स्ट आता है डायरी कैसा शब्द है, तो ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी टू का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके ख हो जाएगा अंग्रेजी शब्द है। फिर नेक्स्ट आता है ट्वेंटी थ्री है कि तत्सम शब्द नहीं है, तो चार में से बताइए तद, तत्सम शब्द कौन सा नहीं होगा, तो इसका करेक्ट आंसर आपके घ हो जाएगा मोर। फिर नेक्स्ट आता है ट्वेंटी फोर है कि कान का तत्सम शब्द क्या है, तो ट्वेंटी फोर का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा कर्ण। फिर नेक्स्ट आता है ट्वेंटी फाइव है कि पेड़ का तत्सम शब्द क्या है, तो ट्वेंटी फाइव का करेक्ट आंसर आपके क हो जाएगा वृक्ष। फिर नेक्स्ट आता है ट्वेंटी सिक्स है कि दुग्ध का तद्भव शब्द क्या होगा, इसे मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट लगा दीजिएगा, काफ़ी बार पूछा जाता है। तो दुग्ध का जो तद्भव शब्द क्या हो जाता है, दूध हो जाता है, यानी क वाला इसका करेक्ट आंसर आपके हो जाता है। और ये दुग्ध कैसा है आपका तत्सम शब्द है, और दूध कैसा है यहाँ पर तद्भव शब्द है, इस बात का ध्यान रखिएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है कि चक्षु का तद्भव रूप कौन सा है, तो ट्वेंटी सेवन का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा आँख। आँख कैसा है यहाँ पर आपका आपका तद्भव रूप हो जाएगा, और चक्षु कैसा है तत्सम रूप है।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट आता है कि इनमें से तत्सम शब्द आपको पहचानना है, तो ट्वेंटी एट का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके क हो जाएगा धरित्री। फिर नेक्स्ट आता है ट्वेंटी नाइन है कि इनमें से तद्भव शब्द को पहचानना है, तो चार ऑप्शन से देख के बताइए कि तद्भव शब्द कौन सा होगा, तो इसका करेक्ट आंसर क हो जाएगा पत्ता। फिर नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर थर्टी कि इनमें से तत्सम शब्द का चयन कीजिए, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी का करेक्ट आंसर क हो जाएगा स्तंभ। ओके, फिर क्वेश्चन नंबर यहाँ पर नेक्स्ट देखिएगा थर्टी वन है कि निम्नलिखित में से देशज शब्द बताइए, तो थर्टी वन का करेक्ट आंसर क हो जाएगा आपके कटोरी, ये भी काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी टू आता है कि देशज शब्द का आपको चयन करना है, तो थर्टी टू का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके क हो जाएगा छोकरा। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है कि फूलदान, मालगाड़ी, दलबंदी शब्द है, तो थर्टी थ्री का करेक्ट आंसर क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर क हो जाएगा आपके। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट है कि संकर शब्द क्या होते हैं, तो बताइए थर्टी फोर का आंसर क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर ग हो जाएगा ये सभी, यानी रेलगाड़ी, डाकखाना, सिनेमा घर, ये तीनों ही आपके कैसे संकर शब्द है, तो घ वाला इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव की देशज शब्द आपको पहचानना है, तो थर्टी फाइव का करेक्ट आंसर घ हो जाएगा आपके ये सभी, यानी ये तीनों ही आपके कैसे देशज शब्द है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, तो यहाँ पर बताइए इसका आंसर क्या होगा, तो इसका आंसर आपके क्या हो जाता है, ग हो जाता है देशज शब्द। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है कि देशज शब्द यहाँ पर आपको पहचाना है, चारों में से बताइए देशज शब्द कौन सा होगा, तो इसका जो करेक्ट आंसर आपके हो जाएगा ग, ये सभी, यानी ये तीनों कैसे होते हैं आपके देशज शब्द होते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है कि पेड़ व भुजा शब्द है, तो थर्टी एट का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके क हो जाएगा देशज शब्द होते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन आता है, आप देखिएगा छोले, खालसा, भांगड़ा शब्द है, तो थर्टी नाइन का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके क हो जाएगा पंजाबी हो जाते हैं। फिर नेक्स्ट है फोर्टी वाला क्वेश्चन है कि बंगाली शब्द है, तो चारों में से बताइए बंगाली शब्द कौन सा होगा, तो फोर्टी का करेक्ट आंसर भी आपके ये सभी हो जाता है, यानी घ वाला, ये तीनों कैसे होते हैं आपके बंगाली शब्द होते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है कि अभिभावक, आपत्ति और संभ्रांत शब्द है, तो फोर्टी वन का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा बंगाली। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है कि गरबा व हड़ताल शब्द है, तो फोर्टी टू का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर ख हो जाएगा गुजराती। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री देखिएगा, तो इसका आंसर क्या होगा, तो इसका करेक्ट आंसर आपके क्या हो जाता है, जल्दी से बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा डच। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, तो इसका आंसर बताइए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपके ग वाला हो जाएगा रूसी। ओके, फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव की इनमें से चीनी शब्द है, तो बताइए फोर्टी फाइव का करेक्ट आंसर क्या होगा, तो क हो जाएगा आपके चाय व लीची, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स आता है, इसका आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके क्या हो जाएगा, ग हो जाएगा द्रविड़। ओके, फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है कि अंग्रेज कूपन व कारतूस शब्द है, तो फोर्टी सेवन का करेक्ट आंसर आपके क्या हो जाएगा, ख फ्रांसीसी। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है कि खड़खड़, बड़बड़ और खटपट जैसे ध्वन्यात्मक शब्द है, तो फोर्टी एट का करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा देशी शब्द। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है कि प्लाटून, गोल, कर्नल, मेजर शब्द है, तो फोर्टी नाइन का करेक्ट आंसर आपके क हो जाएगा अंग्रेजी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी आता है कि पुर्तगाली शब्द है, तो चार में से देख के बताइए पुर्तगाली शब्द कौन सा होगा, तो इसका करेक्ट आंसर ये सभी यानी घ वाला हो जाता है गमला, यहाँ पर ये तीनों कैसे आपके पुर्तगाली शब्द है। फिर क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन है कि पुर्तगाली शब्द नहीं है, तो फिफ्टी वन का करेक्ट आंसर आपके घ हो जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू है, तो इसका आंसर बताइए, तो फिफ्टी टू का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपके ए हो जाएगा यहाँ पर तुर्की।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री है, इसमें यहाँ पर ये बताइए, तो फिफ्टी थ्री का करेक्ट आंसर आपके ख हो जाएगा विदेशी में। फिर क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर है कि उर्दू की शब्दावली से आश्चर्य है, तो फिफ्टी फोर का करेक्ट आंसर आपके ख हो जाएगा अरबी और फारसी। फिर क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव है, इसका आंसर बताइए कि पायजामा, कमीज, जुराब, दस्ताना, सा, साफा शब्द है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनमें से एक क्वेश्चन आ, आ सकता है आपके। तो फिफ्टी फाइव का आंसर क्या हो जाएगा आपके घ हो जाएगा यहाँ पर उर्दू। फिर क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स देखिएगा कि आगत शब्द का क्या आश्चर्य है, तो फिफ्टी सिक्स का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा विदेशी। आज की जो क्लास है आपकी यूनिवर्सिटी एग्जाम के लिए काफ़ी मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो आप इस क्लास को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। इस क्लास से आपको काफ़ी बेनिफिट होने वाला है। जो हमने आपके लिए यहाँ पर सीरीज चलाई है पूरी व्याकरण टॉपिक से रिलेटेड, वो आपकी एग्जाम के लिए काफ़ी बेनिफिट वाली होने वाली है। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा जो कि क्या है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन है, स्रोत भाषा के शब्दों से विकसित शब्द को क्या कहते हैं, तो फिफ्टी सेवन का करेक्ट आंसर आपके क्या हो जाएगा घ तद्भव कहते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट है कि चाय शब्द कौन सी भाषा का है, ये अभी रिपीटेड क्वेश्चन है, अभी भी आया था ये आपके, तो इसका करेक्ट आंसर ग हो जाएगा चीनी। फिर क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन है कि संस्कृत में व्युत्पन्न शब्द माने जाते हैं, तो फिफ्टी नाइन का करेक्ट आंसर आपके ख हो जाएगा तत्सम। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी है कि तत्सम तद्भव का कौन सा युग्म सही है, तो सिक्सटी का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके ख हो जाएगा करी व तुरंग। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन है कि तत्सम शब्द का यहाँ पर आपको चयन करना है, तो सिक्सटी वन का करेक्ट आंसर आपके क हो जाएगा मस्तक, जो कि अभी भी यहाँ पर आया था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू है कि तद्भव शब्द का यहाँ पर आपको चयन करना है, तो सिक्सटी टू का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, क हो जाएगा कोयल। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री है कि बोली जाने बोली द्वारा बने शब्द क्या कहलाते हैं, तो सिक्सटी थ्री का आंसर बताइए, अभी भी आया था ये क्वेश्चन, तो इसका करेक्ट आंसर आपके क हो जाएगा देशज। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर आता है कि तत्सम शब्द का चयन करना है, तो सिक्सटी फोर का आंसर बताइए, तो उसका करेक्ट आंसर आपके घ हो जाएगा दुर्बल। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव आता है जो कि क्या है, तद्भव शब्द का चयन कीजिए, तो सिक्सटी फाइव का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके ख हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स आता है कि जो भिन्न भाषाओं से मिलकर बना शब्द बताइए, तो दो भिन्न भाषाओं से मिलकर कौन सा शब्द बना होता है, चारों ऑप्शन में से देख के बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपकी क्या हो जाएगा यहाँ पर घ हो जाएगा टिकट घर। फिर क्वेश्चन नंबर लास्ट है जो आज का हमारे यहाँ पर तत्सम और तद्भव शब्द में से रिलेटेड कि तत्सम शब्द का युग्म सही बताइए, तो सिक्सटी सेवन का करेक्ट आंसर आपके क हो जाएगा, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये यहाँ पर जितने भी यहाँ पर तत्सम तद्भव और देश और विदेश शब्द से क्वेश्चन थे, यहाँ पर हमने मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपको करा दिए, जो कि आपको काफ़ी हेल्पफुल यहाँ पर करेंगे। अब जो यहाँ पर इसमें हमारा नेक्स्ट टॉपिक होने वाला है व्याकरण का शब्द युग्म, जिससे भी आपके लगभग दो तीन क्वेश्चन आपकी यूनिवर्सिटी एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप इसे भी पूरा पेशेंस बना के एंड तक जरूर देखिएगा। यहाँ पर अभी तक जिन भी स्टूडेंट्स ने इस सेशन को लाइक नहीं करा, इस वीडियो को लाइक नहीं करा है, तो प्लीज़ इस सेशन को लाइक कर दीजिए, क्योंकि काफ़ी मेहनत के साथ आपके लिए यहाँ पर क्लासेस बनाई जा रही है, तो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को इस वीडियो को लाइक करना है। ओके, तो आइए आज के यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन पे हम बात करते हैं, जो कि क्या है, अंश और अंश शब्द युग्म का सही अर्थ यहाँ पर आपको बताना है। यानी यहाँ पर शब्द युग्म में क्या होता है, दो आपको शब्द दिए जाएंगे जो कि आपके थोड़े थोड़े सेम नजर आएंगे, लेकिन उन दोनों का अर्थ कैसा रहेगा, आपका अलग अलग रहेगा। तो यहाँ पर आपको बताना कि इस अंश का क्या अर्थ रहता है और इस अंश का क्या अर्थ होता है। तो चारों ऑप्शन में बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, तो इसका करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर 42 है जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा जाता है कि प्रसाद और प्रसाद शब्द युग्म का सही अर्थ यहाँ पर बताइए। तो यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपके ग, कृपा और महल। इस प्रसाद का यहाँ पर क्या अर्थ होता है आपके कृपा, और यहाँ पर अगर आपके प्र के यहाँ पर आ की मात्रा वो लग जाए, प्रसाद हो जाए, तो वो कैसा होता है, महल होता है। ये क्वेश्चन मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है और काफ़ी बार रिपीटेड हो चुका है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है, आदि और आदि शब्द युग्म का सही अर्थ बताइए। ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसका थर्ड वाले का आंसर बताइए। तो इसका करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा, प्रारंभ और अभ्यस्त। इस आदि का अर्थ होता है प्रारंभ और इस आदि का अर्थ होता है अभ्यस्त। ठीक है, तो ग वाला इसका कैसा है, करेक्ट आंसर हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर नेक्स्ट देखिएगा आप, जो कि क्या है फोर वाला है, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि क्या है कि अली और आली शब्द युग्म का सही अर्थ बताइए। तो फोर्थ वाले का करेक्ट आंसर आपके ख हो जाएगा, ब्रह्म ब्रह्मर और सखी। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर फिफ्थ देखिएगा, जो कि क्या है ग्रह और ग्रह का युग्म बताइए, ये भी काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो फिफ्थ वाले का क्या आंसर होगा, तो इसका करेक्ट आंसर आपके घ हो जाएगा, घर और नक्षत्र। इस ग्रह का अर्थ होता है आपके घर और इस ग्रह का होता है आपका नक्षत्र। ठीक है, नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर सिक्स है, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बड़े कॉम्पिटिशन एग्जामों में ये क्वेश्चन बार बार होता है कि परिणय और परिणय का सही युग्म बताइए। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर आपके ग होगा, प्रेम और विवाह। इस परिणय का अर्थ होता है प्रेम और इस परिणय का अर्थ होता है विवाह। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन थे कि इत्र और इतर शब्द युग्म का सही अर्थ बताइए। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर ख हो जाएगा, सुगंध व दूसरा। फिर क्वेश्चन नंबर एट आता है कि शब्द युग्म के गलत अर्थ वाले विकल्प को आपको चयन करना है कि इन चारों में से देख के बताइए कौन सा गलत विकल्प होगा। तो इसका करेक्ट आंसर आपके ग वाला हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन्थ जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की पानी और पानी शब्द युग्म का सही अर्थ बताइए। तो नाइन्थ वाले का आंसर क्या होगा, तो इसका करेक्ट आंसर आपका ग हो जाएगा, हाथ व जल। इस पानी को क्या कहते हैं, हा, हाथ कहते हैं और इस पानी को आपके जल कहते हैं, ये तो आपको पता ही है। फिर क्वेश्चन नंबर टेंथ है कि पाली और पाली शब्द युग्म का सही अर्थ क्या होगा। तो टेंथ वाले का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके ख हो जाता है। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिएगा इलेवन है कि अजर और अमर का क्या अर्थ होगा। तो इलेवन का आंसर आपके ग हो जाएगा। अब देखिएगा युवा और देवता। फिर नेक्स्ट आपके है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है कि अणु और अणु में क्या यहाँ पर आपका इसका अर्थ होगा। तो ट्वेल्थ वाले का करेक्ट आंसर आपके क हो जाएगा, पीछे वह सूक्ष्म कण। फिर क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है थर्टीन वाले कि मूल्य तथा मूल्य शब्द युग्म का अर्थ बताइए। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का करेक्ट आंसर आपके ख हो जाएगा, जड़ व कीमत। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिएगा जो कि क्या है कि कम्र और कर्म शब्द युग्म का अर्थ बताइए। तो फोर्टीन का आंसर क्या हो जाता है? इसका आंसर ग हो जाएगा, काम व सिलसिला। फिर क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि सम और शम शब्द का सही अर्थ क्या है? तो फिफ्टीन का करेक्ट आंसर आपके ख हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, इसका आंसर बताइए, इसका अर्थ बताइए। तो सिक्सटीन का करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा, वन और फंका। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि वाद और वाग का अर्थ क्या है? तो सेवनटीन का करेक्ट आंसर आपके ख हो जाएगा। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि एटीन है कि सुधी और सुधी का क्या अर्थ है? तो एटीन वाले का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर के ग हो जाएगा, याद और विद्वान। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि श्रवण और श्रवण का क्या अर्थ होता है? तो नाइनटीन का करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि वरद और विरद, यहाँ पर आप देखिएगा वरद और विरद का सही अर्थ बताइए। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखिएगा कि जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगा लीजिएगा, ये काफ़ी बार पूछा जाता है यूनिवर्सिटी एग्जाम में कि मरीचि और मरीचि का अर्थ क्या होता है। तो ट्वेंटी वन का करेक्ट आंसर आपके क हो जाएगा, किरण व सूर्यचंद्र। इन मरीचि को क्या कहा जाता है? किरण, और मरीचि यहाँ पर क्या होता है? सूर्यचंद्र होता है। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है जो कि क्या अचल और अचला में अर्थ बताइए। तो इसका ट्वेंटी टू का आंसर क्या होगा, जो कि काफ़ी बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन। तो इसका करेक्ट आंसर आपके ख हो जाएगा, पहाड़ और धरती। इन अचल को कहा जाता है पहाड़ और इस अचला को क्या कहा जाता है? धरती या पृथ्वी के नाम से भी आपके आ सकते हैं। उसके बाद उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की अनल और अनिल में यहाँ पर आपको अर्थ बताना है। तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर आपके क हो जाएगा, आग और हवा। इन अनल को क्या कहा जाता है? आग, और इन अनिल को क्या कहा जाता है? हवा। ये काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लगा लीजिएगा, ये बार बार रिपीट होता रहता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि जलद व जलज में क्या अंतर है? तो यहाँ पर बताइए। ट्वेंटी फोर वाला क्वेश्चन भी काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट लगा लीजिएगा, वो काफ़ी बार ये पूछा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा, बादल व कमल। आपको कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पर आप देखेंगे जलद में क्या आ रहा है? द आ रहा है आपके लास्ट में, और बादल में भी क्या आ रहा है? द आ रहा है। तो इस बात से आप याद रखिएगा कि जलद का मतलब क्या होता है? बादल, और जलज का मतलब क्या होता है? कमल होता है। ठीक है, इससे आप याद रख सकते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है कि यहाँ पर इसका आंसर बताइए कि बदन और वदन में यहाँ पर क्या अंतर होगा। तो इसका आंसर बताइए जल्दी से। तो इसका करेक्ट आंसर आपके क्या हो जाता है? ख हो जाता है, शरीर व मुख। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है जो कि अभी आया भी था ये क्वेश्चन। तो ट्वेंटी सिक्स का आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर आपके ख हो जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की जरा और जरा युग्म का अर्थ बताइए। तो ट्वेंटी सेवन का करेक्ट आंसर आपके क हो जाएगा। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, इसका आंसर बताइए। तो ट्वेंटी एट का करेक्ट आंसर आपको कौन सा हो जाएगा? ग हो जाएगा, चंद्रमा और शिव। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है कि संग और संग का अर्थ बताइए। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर बताइए कि शक्ल और शक्ल का अर्थ बताइए। तो थर्टी का करेक्ट आंसर आपके ख हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है कि अश्व और अश्म का अर्थ बताइए। तो थर्टी वन का आंसर क्या होगा? तो थर्टी वन में यहाँ पर आप देखेंगे अश्व का आप सबको अच्छी तरह से मतलब पता है कि घोड़े का पर्यायवाची होता है ये, और अश्व का मतलब क्या होता है? पत्थर। तो यहाँ पर ग वाला इसका करेक्ट आंसर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है कि अनिष्ट और अनिष्ट का क्या अर्थ होता है? तो थर्टी टू का करेक्ट आंसर आपके क होगा, श्रद्धाहीन और हानि। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री कि अमित और अमित का अर्थ क्या होगा? तो थर्टी थ्री का करेक्ट आंसर आपके ख हो जाएगा, बहुत और शत्रु। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर आता है कि अग और अधि का ठीक अर्थ होगा। तो थर्टी फोर का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा, मूल्य और पूजा सामग्री। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव आता है आपके ऋतु और ऋतु का क्या अर्थ होता है? तो थर्टी फाइव का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आंसर आपके ग हो जाएगा, सत्य और मौसम। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है कि कीर्ति और कीर्ति का अर्थ बताइए। तो थर्टी सिक्स का करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा, रचना और निपुण। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है कि कपिश और कपिश का अर्थ बताइए। तो थर्टी सेवन का करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी एट बताइएगा कि गण और गणीय का अर्थ बताइए। तो थर्टी एट का करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन आता है कि चषक और चषक का अर्थ बताइए। तो थर्टी नाइन का करेक्ट आंसर आपके क हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी आता है कि तनु और तनु का अर्थ बताइए। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी का आंसर आपके क्या होगा? ग होगा, दुबला और पुत्र। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन आता है कि दर्शन और दर्शन का अर्थ बताइए। तो फोर्टी वन का करेक्ट आंसर आपका ख हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू आता है कि दीवा और दीवा का अर्थ बताइए। तो फोर्टी टू का करेक्ट आंसर आपके घ हो जाएगा, दिन और दीपक। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री कि नियत और नियात शब्द का युग्म का अर्थ बताइए। तो फोर्टी थ्री का करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा, निश्चित और भाग्य। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर का आंसर बताइए। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर का करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव का आंसर बताइए कि स्वजन और स्वजन का सही उत्तर क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव का करेक्ट आंसर आपके क्या हो जाता है? ग हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है कि शुल्क और शुक्ल का सही उत्तर बताइए। तो फोर्टी सिक्स का करेक्ट आंसर आपके ख हो जाएगा, फीस और पक्ष। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन की हरि और हरि का उत्तर बताइए। क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार पूछा जाता है। तो इसका आंसर आपका क हो जाएगा, विष्णु और हरा रंग। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट बताइएगा कि शुक्ति और शुक्ति का सही अर्थ क्या होगा। तो फोर्टी एट का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है इसकी संग और संग का सही अर्थ क्या होगा। तो फोर्टी नाइन का करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी का आंसर बताइए, तो इनका क्या अर्थ होगा। तो फिफ्टी का करेक्ट आंसर आपके ग हो जाता है, ग वाला। ओके, उसके बाद कुछ और क्वेश्चंस बाकी इसे भी आप देख लीजिए। तो फिफ्टी वन का आंसर बताइए, तो फिफ्टी वन का करेक्ट आंसर आपके क्या हो जाता है? ख हो जाता है, वस्त्र और लत। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू का आंसर बताइए कि गण और गणे का ठीक अर्थ क्या होगा। तो फिफ्टी टू का करेक्ट आंसर आपके ग वाला हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री है कि कटिबंध और कटिबद्ध का उचित अर्थ क्या है। तो फिफ्टी थ्री का करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर है कि आसन और आसन का ठीक अर्थ बताइए। तो फिफ्टी फोर का करेक्ट आंसर आपके ग हो जाएगा।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव है जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा जाता है कि अब्ज और अब्द का ठीक अर्थ बताइए। तो फिफ्टी फाइव का करेक्ट आंसर आपका क हो जाएगा, कमल और वर्ष। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स है कि इंदिरा और इंदिरा का सही उत्तर बताइए। तो फिफ्टी सिक्स का करेक्ट आंसर आपके क्या हो जाएगा, ख हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन देखिएगा जो कि क्या है कि करकट और करकट का क्या आश्चर्य है। तो फिफ्टी सेवन का करेक्ट आंसर आपके ग वाला हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट क्या है कि कीर्ति और कीर्ति का अर्थ बताइए जो अभी भी आया था आपके। तो फिफ्टी एट का करेक्ट आंसर आपके क हो जाएगा, रचना और निरूपण। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिएगा जो कि क्या है, क्षति और श्रीति का सही उत्तर क्या होगा, उचित अर्थ बताना है। तो फिफ्टी नाइन का करेक्ट आंसर आपके क्या हो जाएगा, ख हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर देखिएगा कुछ चार पाँच और क्वेश्चन ये आपके कि कोश और कोश का अर्थ बताइए। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी का करेक्ट आंसर आपके क्या हो जाता है, ग हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन है कि चित्त और चित्त का सही अर्थ बताइए। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन का करेक्ट आंसर आपके ग हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर देखिएगा लास्ट के तीन क्वेश्चन ये और बाकी है कि जरट और जठर का क्या भाव है, ये क्वेश्चन आप मोस्ट इंपोर्टेंट लगा लीजिएगा, ये काफ़ी बार पूछा जाता है यूनिवर्सिटी एग्जाम में। तो इसका करेक्ट आंसर आपके क्या हो जाएगा, ख बूढ़ा और पेट। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिएगा कि निशाकर और निशाचर का क्या अर्थ है, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो सिक्सटी थ्री का करेक्ट आंसर आपके क हो जाता है, चंद्रमा और राक्षस। ओके, उसके बाद लास्ट का आज हमारे यहाँ पर क्वेश्चन है कि पूरी और पूरी का सही उत्तर बताइए। तो सिक्सटी फोर का करेक्ट आंसर आपके क हो जाता है, नगर और पकवान। तो ये आज हमने आपको देशज विदेशज तत्सम तद्भव शब्द युग्म के क्वेश्चंस कराए जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। आप मान लीजिए कि आज, आज की क्लास से आपको काफ़ी बेनिफिट होने वाला है और आज की क्लास में से आपको काफ़ी क्वेश्चन भी देखने को मिल सकते हैं। अब यहाँ पर लगभग एक दो आपकी और क्लासेस बाकी, जिससे यहाँ पर आपके व्याकरण के जितने भी टॉपिक्स आते हैं कंपलसरी एग्जाम है वो आपके कंप्लीट हो जाएंगे। I hope आज की क्लास आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइएगा, इस वीडियो को लाइक करना ना भूले और नेक्स्ट वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, सीखते रहिए।